ये देखिए टेम्प्रेरी, ठीक है, मार्केट में मोमेंटम को चाल को समझ के ये आपको करना नहीं चाहिए। मैं हेलो गाइस, तो मार्केट देखिए दो सौ अढ़ाई सौ पॉइंट के आसपास हमें गैप अप देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे हम किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे मैं सेलिंग का प्लान करके तो बैठा था। क्यों सेलिंग का प्लान करके बैठा था? क्योंकि मार्केट में मुझे बायर्स का एस एल ज़्यादा नज़र आ रहा था। कल के दिन देखिए बहुत अच्छा अपसाइड का मोमेंटम किया था और एस एल का बात करें तो हमें फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास देखिए मार्केट बहुत अच्छा सपोर्ट लिया और धीरे धीरे ट्रेड किया था। तो कहीं ना कहीं जो भी यहाँ पे बाइंग किया होगा ना, एस एल कहाँ रखा होगा फोर्टी सिक्स थाउजेंड के नीचे। बाकी देखिए ये बायर्स का तो बात नहीं कर रहे क्योंकि उसको एक अच्छा मोमेंटम मिला तो ये अपना पूरा एस एल मार्केट को देने वाला नहीं। लेकिन ये आसपास जो बायर्स था इसको टारगेट करने के लिए मैं सेल मतलब पुट साइड का पोजीशन बनाने के लिए सोचा था। लेकिन अभी देखिए सिचुएशन क्या यहाँ पे गलत हो रहा है कि मार्केट जहाँ ओपनिंग दे रहा है ना, ठीक इसके ऊपर है पैंतालीस sorry forty six thousand five hundred का लेवल। अब मार्केट में अगर यहाँ से सेलिंग आता है ना तो आने का तो आ जाए थोड़ा बहुत बायर्स वगैरह को निकालने के लिए, लेकिन यहाँ पे सेल करने में डर लगेगा क्योंकि फोर्टी सिक्स थाउजेंड का लेवल है, कहीं ना कहीं यहाँ से अगर गिरेगा तो सेलर भी काम करेंगे, फिर एस एल कहाँ रखेंगे forty six thousand five hundred के यहाँ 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 पे। तो मार्केट हो सकता है थोड़ा बहुत गिरावट करके यहाँ पे जो बायर्स है उसको निकालने के बाद फिर से अपसाइड का मोमेंटम कर दे। एग्जैक्टली कल की तरह देखिए क्या किया था हमने यहाँ पे, क्यों बाइंग किया था क्योंकि नज़र आ रहा था कि ऊपर के साइड एस एल सेलर वगैरह है, बायर्स वगैरह को मार्केट निकाल दिया। ठीक इसी तरह का सोच के मैं यहाँ पे बैठा हुआ था। लेकिन अभी देखना होगा मार्केट में कैंडल वगैरह, उसके बाद ही यहाँ पे हम ट्रेड वगैरह बनाएंगे। देखेंगे मार्केट अगर यहाँ से ऊपर निकलता है ना, थोड़ा बहुत forty six thousand five hundred का ब्रेकडाउन वगैरह करने के बाद कोई अगर अच्छा रेड कैंडल मिला तब तो सेल कर लूँगा, बट यहाँ से डायरेक्टली अगर गिरने लगेगा तो फिर सेलिंग नहीं करूँगा, आराम से थोड़ा बहुत वेट करूँगा, प्राइस एक्शन देखूँगा, उसके बाद काम करूँगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मार्केट ओपन होते ही बहुत अच्छा रेड कैंडल बना है और ये सेलिंग में जाने का कोशिश कर रहा है कहीं ना कहीं। तो देखिए मार्केट को अगर सेलिंग में जाना है तो ज़्यादा रिट्रेसमेंट वगैरह करेगा नहीं, क्योंकि ज़्यादा रिट्रेसमेंट करेगा तो आसपास लेवल है तो दूसरा कोई भी सेल साइड का पोजीशन बना के बैठ जाएंगे, तो मार्केट यहीं से गिरावट कर सकता है। मेरे को एंट्री लेने का मैं यहाँ पे ले लूँ और एक अच्छा एंट्री बन भी सकता है। लेकिन दिक्कत क्या है ना, मैं अगर कल के दिन का चार्ट आपको दिखाऊँ ना तो ये थोड़ा सा मेरे को प्रॉब्लम दिख रहा है कि कल भी ओपन हुआ था, बहुत अच्छा इस तरह से गिरावट किया था। तो कहीं ना कहीं देखिए मार्केट थोड़ा बहुत परेशान कर सकता है और कल के दिन अपना लॉस ऑलरेडी हुआ हुआ है, तो थोड़ा हम संभल के काम करेंगे, वेट करेंगे, प्राइस एक्शन अच्छे से देख लेते हैं दो चार कैंडल और उसके बाद यहाँ पे एंट्री वगैरह बनाएंगे। यहाँ पे देखिए मार्केट सेलिंग में तो जा रहा है, लेकिन ये जिस तरह से सेलिंग में जा रहा है ना तो कहीं ना कहीं मेरे को नहीं लग रहा ये ज़्यादा सेलिंग में जा पाएगा। और एक निफ्टी को दिखाता हूँ मैं, ये देखिए कहीं ना कहीं ये सेलर को ट्रैप करने वाला है। निफ्टी भी देखिए सेलिंग में जा रहा है और कैंडल तो बना रहा है, लग रहा है अब सेलिंग में गया, अब सेलिंग में गया, लेकिन ये जा नहीं रहा, धीरे धीरे सेलिंग में जा रहा है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो सेलिंग करने की कोशिश करेगा ना वो ट्रैप होने वाला है। तो थोड़ा बहुत देखिए मैं यहाँ पे अपना प्लान चेंज करके बाइंग साइड का माइंड रख रहा हूँ।
तो पहले मैं एंट्री बनाऊंगा, उसके बाद ही डिस्कस करूंगा कि मैं पोजीशन। यहाँ पे देखिए हमने एंट्री बना लिया और बाय किया फोर्टी सिक्स फोर हंड्रेड का कॉल। और एग्जैक्टली जब मार्केट ने ये स्ट्रॉन्ग कैंडल बनाया ना तब जाके हमने यहाँ पे एंट्री बनाया। और बात करते हैं हमने यहाँ पे कॉल साइड का पोजीशन क्यों बनाया। हालांकि अपना यहाँ पे सेल साइड का प्लान था, मतलब पुट बाई करने का प्लान था, लेकिन हमने यहाँ पे कॉल पे गया। अब देखिए रिस्क तो यहाँ पे है कि मार्केट ये कैंडल का लो है, इसका नीचे मार्केट को आना नहीं चाहिए। एग्जैक्टली कल वाला साइकोलॉजी जिस तरह से लेके हमने काम किया था ना, तो वही साइकोलॉजी के साथ हमने यहाँ पे ट्रेड बनाया। देखिए मार्केट में एस एल तो है नीचे के साइड, ठीक है, लेकिन जहाँ से मार्केट गिरावट कर रहा है ना तो कहीं ना कहीं मार्केट में हमें एक अपसाइड का मोमेंटम देखने मिल सकता है। एग्जैक्टली फाइव हंड्रेड का लेवल है, धीरे धीरे सेलिंग में आ रहा है, ठीक है। और निफ्टी को देखें ना तो निफ्टी देखिए क्या कर रहा है। निफ्टी देखिए एकदम गैप अप ज़्यादा मिला है, तो कहीं ना कहीं निफ्टी भी धीरे धीरे सेलिंग में आ रहा है। और बाईस हज़ार का जो लेवल है इसका ब्रेकडाउन करने के बाद देखिए जिस तरह कैंडल बना रहा है मार्केट में, ज़्यादा नीचे तो नहीं आना चाहिए। निफ्टी अगर अपसाइड का एक मोमेंटम करेगा ना तो BankNifty में हमें भी अच्छा खासा एक अपसाइड का मोमेंटम मिल जाएगा। और कल की तरह जो चार्ट था ना वो भी रिपीट तो मार्केट को करना नहीं चाहिए, बट अगर कर देता है तो फिर हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पे लॉस देंगे मार्केट में और एग्जिट कर देंगे। तो लॉस डिसाइड कर लेते हैं। यहाँ पे जो हम लॉस देंगे मार्केट को वो आठ सौ नौ सौ रुपये के आसपास का लॉस देंगे और प्रॉफिट भी हम जैसा मिलेगा नौ सौ हज़ार मार्केट के मोमेंटम के अकॉर्डिंग वेट करेंगे। तो देखते हैं, सब कुछ प्लान के अकॉर्डिंग और सोच समझ के काम किया, ऐसा नहीं है कि फोमो में एंट्री बना लिया या फिर कुछ भी। तो वेट करते हैं, चार्ट रिपीट भी नहीं करना चाहिए, प्राइस एक्शन वगैरह सोच समझ के हमने यहाँ पे काम किया। देखिए कैंडल तो बना रहा है लेकिन प्रीमियम उस हिसाब से बन नहीं रहा है, तो कोई बात नहीं, वेट करते हैं। टारगेट और एस एल का जो मिलेगा पहले वो लेके एग्जिट कर देंगे, ठीक है। प्रॉफिट भी देखिए बढ़ के अढ़ाई सौ तीन सौ के आसपास चलने लगा, तो अच्छी बात है। देखिए यहाँ पे सेंटीमेंट के साथ हमने यहाँ पे काम किया, ठीक है। एस एल वगैरह नहीं है लेकिन हमने सेंटीमेंट के साथ काम किया। मार्केट जिस तरह का कैंडल वगैरह बनाया उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे पोजीशन बनाया, कैंडल ठीक ठाक बनाया। देखते हैं निफ्टी ज़्यादा यहाँ पे फिर इस तरह से ऐसे ऐसे करने लगा ना <laughs> तो फिर देखिए थोड़ा बहुत ऊपर गया, फिर गिरावट। यहाँ पे देखिए मार्केट कितना अच्छा रेड कैंडल बना दिया और अपना जो प्रॉफिट चल रहा था वो लॉस में आ चुका है तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास। तो वेट करते हैं, देखिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है इस तरह का मार्केट में। बाकी देखिए मार्केट में कहीं ना कहीं मेरे को लग रहा है कि जो बाइंग वगैरह यहाँ पे करने का कोशिश कर रहा है ना उसको मार्केट निकाला है। देखिए कितना ज़्यादा वॉलेटाइल है। देखिए अभी तीन सौ के आसपास लॉस चल रहा था, छोटा सा रिजेक्शन लिया और जो लॉस था कम होकर बिल्कुल कॉस्ट के आसपास रन करने लगा, तो प्रॉफिट में भी आ चुका है। काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल मार्केट है। इस तरह का मार्केट में आपको एक बिल्कुल संभल कर काम करना है, बार बार पोजीशन चेंज करने का कोशिश बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। एक एंट्री हो जाए ना तो आराम से वहाँ पे वेट कीजिए, टारगेट एस एल जो पहले देगा मार्केट दे के आराम से निकल जाइए। और यहाँ पे दोबारा तिबारा ट्रेड बनाने जाएंगे ना तो फालतू का आपका वो लॉस भी ज़्यादा हो जाएगा और ब्रोकरेज चार्जेस भी आपको काफ़ी ज़्यादा पे करना पड़ेगा। डर तो लगता है देखिए इस तरह का जब हरकत मार्केट करता है, लेकिन वहाँ पे रूल डिसिप्लिन के साथ और जब आपको पता होगा ना पोजीशन क्यों बना के बैठे तो वहाँ पे कहीं ना कहीं उतना ज़्यादा डर लगेगा नहीं। रिस्क हमेशा डिफाइन रखिए, देखिए ज़्यादा डर नहीं लगेगा कभी भी। यहाँ पे एक और पोजीशन हम बना सकते हैं, यहाँ पे भी अगर थोड़ा बहुत कुछ प्रॉफिट बुक हो जाए।
क्वांटिटी लगा के रखा हूँ। देखिए मार्केट अगर इसका ऊपर निकलता है ना तब zerodha में थोड़ा बहुत पोजीशन बना के यहाँ पे भी प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करूँगा। मतलब ये देखिए टेम्प्रेरी, ठीक है, मार्केट में मोमेंटम को चाल को समझ के ये आपको करना नहीं चाहिए, मैं जस्ट कर रहा हूँ इसी तरह से, क्योंकि मैं ज़्यादा कंफर्मेशन मिलेगा का मार्केट जब इसके यहाँ पे आ जाएगा, इसका ब्रेकआउट करेगा तो थोड़ा बहुत हमें और मोमेंटम मिलेगा, तब उसी मोमेंटम में जो भी प्रॉफिट वगैरह मिलेगा संग संग लेके निकलने की कोशिश करूँगा। इसमें कोई रिस्क रिवार्ड मेंटेन नहीं करूँगा, जो रिस्क रिवार्ड मेंटेन रहेगा अपना ये धन वाले में, इसमें जो है अपना वो तो इंटैक्ट रहेगा। पोजीशन में प्रॉफिट चल रहा है दो सौ तीन सौ रुपये के आसपास एक में, तो zerodha वाला मैं बुक कर लूँगा जल्दी से चार सौ पाँच सौ रुपये के आसपास, ठीक है। zerodha वाला में देखिए मैंने एग्जिट कर दिया थोड़ा सा, लेकिन फिर से यहाँ पे प्रॉफिट कम बुक हुआ और वो तीन सौ रुपये के आसपास का इसमें प्रॉफिट बुक हुआ। ठीक है, इसमें तो प्रॉफिट बुक हो गया, लेकिन अभी मैं धन वाला होल्ड करने वाला हूँ, इसको एग्जिट बिल्कुल नहीं करूँगा, क्योंकि ये रिस्क रिवार्ड के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे ट्रेड बनाया, तो इसमें जो लॉस का लिमिट हमने पहले में एक बात कर लिया था, तो वहाँ तक वेट करेंगे और टारगेट का। बाकी इसमें तो हमने इसी तरह से ट्रेड बनाया था क्योंकि यहाँ पे लग रहा था मार्केट एक मोमेंटम दे देगा, ये अगर कंटिन्यू निकलता ना तो थोड़ा बहुत और होल्ड कर लेता, चार सौ पाँच सौ के आसपास प्रॉफिट भी हमने यहाँ पे देखा था। बाकी ठीक है, प्रॉफिट बुक किया तो थोड़ा बहुत कम हो गया, कोई बात नहीं, वेट करते हैं। मार्केट बहुत अच्छा गिरावट कर रहा है और अपना लॉस बढ़कर चार सौ पाँच सौ रुपये के आसपास चलने लगा है। देखिए गिरावट तो बहुत अच्छा है, लेकिन लॉस उस हिसाब से अपना बढ़ नहीं रहा है। बाकी देखिए मार्केट में जब इस तरह का वीक वाला कैंडल छोड़ता है ना तो मार्केट इसको टेस्ट करने के लिए आ जाता है, तो वो तो कर दिया। बाकी आसपास क्लोजिंग प्राइस है, मार्केट में कंटिन्यू इस तरह से गिरेगा तब तो हमें लग रहा है एग्जिट करके भागना होगा। अगर जाना तो तो मार्केट को यहीं से निकल जाता तो अच्छा होता। अभी भी लॉस का लिमिट ख़त्म नहीं हुआ जिस हिसाब से मार्केट कर रहा है। प्रॉब्लम हो रहा है ना निफ्टी का वजह से। निफ्टी में क्या हो रहा है ना, निफ्टी में देखिए राउंड लेवल के आसपास गिर गया ना मार्केट, मार्केट ब्रेकआउट वगैरह करता है ना तो थोड़ा बहुत बायर्स आ जाता है, उसको निकालने के लिए मोमेंटम देखिए कर देता है, लेकिन ज़्यादा कर देगा तो फिर तो वहाँ पे देखिए दिक्कत है। उम्मीद तो कम है, लेकिन रिस्क रिवार्ड बचा हुआ बोल के हम यहाँ पे वेट कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि होप में बैठे हैं लॉस ज़्यादा बढ़ा है, बिल्कुल नहीं, लॉस के अंदर है इसलिए हम यहाँ पे बैठे हुए। मुझे नहीं लग रहा मार्केट इतना ज़्यादा रिकवरी करेगा उसके बाद जाके फिर से अपना प्रॉफिट बनेगा। अगर कोई बड़ा सा जब तक कैंडल ना बना दे, यहाँ पे अगर कोई बड़ा कैंडल बनता है तब तो ठीक है, बट जिस तरह का छोटा मोटा कैंडल बना रहा है इससे कुछ नहीं होने। यहाँ पे देखिए मार्केट ने बहुत अच्छा अपसाइड का मोमेंटम कर दिया और कहीं ना कहीं अपना पोजीशन कॉस्ट टू प्रॉफिट में आने का कोशिश तो कर रहा है। बाकी इंतज़ार करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो गाइज़ यहाँ पे देखिए मार्केट क्या कर रहा है, एग्जैक्टली हाई के आसपास आके थोड़ा बहुत होल्ड करने का कोशिश कर रहा है। अब देखिए मैं जितना प्राइस एक्शन को समझाऊँ ना तो ये मार्केट ज़्यादा नीचे नहीं जाने वाला, जाएगा वो अलग बात होगा, लेकिन ये ज़्यादा नीचे नहीं जाने वाला। ये कहीं ना कहीं यहाँ से ये ब्रेकआउट ही करने वाला और अच्छा खासा हमें यहाँ पे ग्रीन कैंडल देखने मिलेगा। बाकी पोजीशन तो देखिए अभी भी कॉस्ट के आसपास कभी प्रॉफिट कभी लॉस दिखा रहा है, तो आराम से यहाँ पे हम वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो गाइस यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग मोमेंटम हमें देखने मिल रहा है और प्रॉफिट बढ़कर छः सौ सात सौ रुपये के आसपास चल रहा है। तो जस्ट वेट करते देखिए जैसे ही रेड कैंडल बनाता है कितना ज़्यादा मार्केट प्रॉफिट कम कर देता है।
ठीक है, कोई नहीं, वेट करेंगे यहाँ पे, बिल्कुल रिस्क रिवॉर्ड के अकॉर्डिंग वेट करेंगे, चाहे मार्केट में कुछ भी हो जाए। हाँ, लॉस नहीं देंगे, ये हो सकता है कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट कर दे, लेकिन यहाँ पे वेट करना बनता है। टारगेट पूरा लेंगे मार्केट में। मार्केट कितना ज़्यादा प्रॉफिट कम कर रहा है, रिस्क लेके बैठे, हो सकता है रिस्क लेने के चक्कर में अपना जो प्रॉफिट चल रहा है ये भी चला जाए, कोई बात नहीं, लेकिन रिस्क लेंगे ना तभी एक बड़ा टारगेट मिलता है। कभी कल रिस्क भारी भी पड़ जाता है। यहाँ पे देखिए हमने एग्जिट कर दिया, जो प्रॉफिट बुक कर पाया वो सात सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट बुक कर पाया हमने। देखिए वेट कर लेता है यहाँ पे, लेकिन अभी कहीं ना कहीं मार्केट थोड़ा बहुत साइडवेज ऊपर नीचे मोमेंटम कर सकता है, और ऐसा नहीं कि मार्केट बहुत ज़्यादा गिर जाएगा, क्योंकि मार्केट एग्जैक्टली यहाँ से गिरने की कोशिश कर रहा है ना, थोड़ा बहुत ये गिरेगा। ये जो बाइंग वगैरह की है ना, इसको निकालने के बाद मार्केट ऊपर नीचे करने के बाद फिर से अपसाइड का मोमेंटम दिखा सकता है। हमने क्यों एग्जिट कर दिया, क्योंकि देखिए हमने अच्छा खासा प्रॉफिट देख लिया था हज़ार रुपये के आसपास। मैं थोड़ा वेट कर रहा था कि ये पाँच सौ का लेवल का ब्रेकआउट हो जाए तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट और बन सकता था। देखिए मार्केट में वेट करना पड़ता है एक अच्छा बड़ा प्रॉफिट बनाने के लिए, ऐसा नहीं है कि आप एंट्री लेंगे और मार्केट में तुरंत आपका प्रॉफिट बन के मिल जाएगा, तो कभी कल हो जाता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। एग्जैक्टली कल भी हमने इसी तरह से ट्रेड बनाया था बाइंग साइड का, ठीक है। हमने अपने सेटअप को फॉलो किया, ऐसा नहीं कि एक दिन हमें लॉस हो गया उस सेटअप पे तो हमने उसको छोड़ दिया। हमने यहाँ पर कहीं पे बाइंग किया था, मार्केट में अपना लॉस हुआ था, आज हमने फिर उसी सेटअप को फॉलो किया। और मेन जो रोल आता है ना यहाँ पे डिसिप्लिन, हमने यहाँ पे सेटअप को एक ही सेटअप को फॉलो किया और डिसिप्लिन के साथ यहाँ पे हमने वेट किया। अगर डिसिप्लिन के साथ ना वेट किया होता ना तो हमें यहाँ पे बिल्कुल कुछ नहीं मिलता। या या तो हम यहाँ पे डर का कारण अगर भाग गए होते कि हाँ चलिए लॉस बुक करके निकलते, नहीं, हमने यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड और डिसिप्लिन के साथ मार्केट में काम किया, तब जाके हमें यहाँ पे थोड़ा बहुत जो भी प्रॉफिट है यहाँ पे प्रॉफिट देखने मिला। तो देखिए मार्केट में जितना भी अच्छा आपका सेटअप हो, कुछ भी हो, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड और अपना जो मनी मैनेजमेंट सबसे मेन आता है डिसिप्लिन। डिसिप्लिन को अगर आप फॉलो करेंगे ना तो डेफिनेटली आपको पैसा बनेगा। डिसिप्लिन में आपको आ जाता है कितना लॉस दे रहे हैं, कितना प्रॉफिट ले रहे हैं, लॉस के अकॉर्डिंग वेट कर रहे हैं, प्रॉफिट के अकॉर्डिंग वेट कर रहे हैं। तो ये सब पॉइंट देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है मार्केट में। तो आराम से काम कीजिए डिसिप्लिन के साथ, मार्केट में डेफिनेटली आपको बेनिफिट देखने मिलेगा। ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।